ये URBAN GRANDEUR का पूरा एलिवेशन है बिल्डिंग का। आप देखें तो ये मैं पूरा आपको एलिवेशन दिखा रहा हूँ यहाँ से मिनिमाइज़ करके। और मैं बात करता हूँ इसका, मैं थोड़ा स्क्रैच करके आपको दिखाता हूँ कि कहाँ पे क्या आने वाला है। ये आप देख लें, चार रास्ता है दोस्तों, ये फोर वे सर्कल पे ही ये बिल्डिंग बिल्कुल बना रहे हैं ये। और नीचे पूरा ये ग्राउंड फ्लोर कमर्शियल शॉप है। फर्स्ट फ्लोर पे भी ये कमर्शियल दुकानें हैं। एक एंट्री इसकी यहाँ से है और दूसरी इसकी एंट्री यहाँ से है। दो तो एंट्री है इसकी। और उसके बाद ये थर्ड फ्लोर पार्किंग है, फोर्थ फ्लोर भी पूरा पार्किंग दिया हुआ है, फिफ्थ फ्लोर भी इसका पार्किंग है और छठवें माले पे सारी एमिनिटीज़ दी हुई है इसकी। छः माले पे पूरा का पूरा इसका एमिनिटीज़ दिया हुआ है। उसके बाद ये इसका पूरा एलिवेशन है, आप देखें तो उनतीस माले का ये पूरा एलिवेशन है। अब चलते हैं फ्लैट के फ्लोर प्लान के पास। अब ये इसका फ्लोर प्लान है 2BHK का। 2BHK का फ्लोर प्लान आप देखें तो जब आप एंट्री करते हैं यहाँ से सीधा सीधा, तो एंट्री करने के बाद ही आपको लेफ्ट हैंड साइड पे किचन का एंट्री मिलता है। किचन का एंट्री इसलिए अभी चल रहा है चलन में कि पहले जो रो हाउस या बड़े-बड़े बंगलो हुआ करता था, वहाँ पे स्टार्टिंग में ही घर के एंट्री में ही किचन दे देते थे। उस क्योंकि जो मेड होती हैं खाना बनाने वाली या कपड़े धोने वाली, बर्तन धोने वाली जो मेड होती हैं, हाउसकीपिंग के जो लोग होते हैं, वो लोग पूरे घर में उनको एंट्री करने की ज़रूरत नहीं है। वो आवें, किचन में काम करें और यहीं से वो रिटर्न बाहर चले जाएं। यहीं पे आपको इसमें सर्विस प्लेटफॉर्म दिया हुआ है, गैस प्लेटफॉर्म इस तरफ दिया हुआ है, सर्विस प्लेटफॉर्म इस तरफ दिया हुआ है, यहीं पे बेसिन दिया हुआ है। यहीं पे आप देखें तो ये वॉशिंग मशीन का जगह दिया हुआ है, ये फ्रिज का स्पेस दिया हुआ है। आप चाहें तो इन दोनों को चेंज भी कर सकते हैं, पहले फ्रिज रख सकते हैं, पहले वॉशिंग, उसके बाद वॉशिंग मशीन रख सकते हैं। अब जब आप अंदर आते हैं वहाँ से तो आपको ये डाइनिंग एरिया पूरा का पूरा मिल जाता है। आप यहाँ पे इन्होंने पाँच टेबल का जगह बनाया है, लेकिन आप देखें ग्यारह बाई तीन यानी एलेवेंथ बाई थ्री का ये पूरा डाइनिंग टेबल है यहाँ पे। और यहाँ पे छः टेबल का भी अगर आप छः कुर्सी का भी आप डाइनिंग टेबल बनाएं तो भी यहाँ पे इजीली सेट हो जाएगा। उसके बाद जब आगे आते हैं तो ये पूरा का पूरा आपको लिविंग एरिया मिलता है। लिविंग एरिया और डाइनिंग एरिया मिला के सत्रह बाई दस यानी लगभग 170 स्क्वायर फुट का इसका आपको लिविंग डाइनिंग एरिया मिलता है। यहाँ पे ये टीवी यूनिट आ जाता है आपका, ये पूरे सोफ़ा सिटिंग एरिया है, ये कॉर्नर टेबल आ जाता है, बीच में सेंटर टेबल आ जाता है। काफ़ी बढ़िया एक स्पेस आपको पूरे के पूरे एल शेप में आपको ये लिविंग डाइनिंग एरिया यहाँ पे मिल जाता है। और एक प्लस पॉइंट इसमें एक बड़ी बालकनी भी है, लगभग दस बाई साढ़े तीन का, जो आप देखें तो ये दिया हुआ है सिर्फ और सिर्फ हॉल में, जो एक अच्छा आपको जगह मिल जाता है शाम के लिए या सुबह के लिए सनलाइट और एयर के लिए। अब जब आप फ्लैट में आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको फर्स्ट राइट हैंड साइड पे आपको मिलता है कॉमन बेडरूम, यानी कि इसमें मास्टर बेडरूम अटैच्ड नहीं है। मास्टर बेडरूम अटैच नहीं है, इसके लिए गेस्ट बेडरूम भी बोलते हैं, कॉमन बेडरूम भी बोलते हैं, किड्स बेडरूम भी बोलते हैं। ये आपका साढ़े दस बाई दस यानी कि साढ़े दस फुट बाई दस फुट का आपको मिल जाता है, nine point ten into ten point four. इसमें एक वार्डरोब का स्पेस आपको यहाँ पे मिल जाता है। वार्डरोब आप बनाने के बाद भी आप देखें पाँच बाई पाँच का या छः बाई छः का अगर आप बेड डालते हैं तो भी साइड में एक अच्छा खासा जगह आपको ये मूवमेंट करने के लिए मिल जाता है दोस्तों। यहाँ पे एक साइड टेबल है, यहाँ पे भी साइड टेबल बना सकते हैं या ड्रेसिंग टेबल बना सकते हैं। इसमें एक छज्जा दिया हुआ है, यहाँ पे बालकनी कंसेप्ट नहीं है। छज्जा ये कुछ आप एसी का आउटडोर रखना हो या कुछ छोटी मोटी चीज़ें रखना हो तो आप यहाँ पे रख सकते हैं। काफ़ी बढ़िया एक स्पेस आपको मिल रहा है। उसके बाद जब आप और अंदर की ओर बढ़ते हैं तो आपको लेफ्ट हैंड साइड पे कॉमन टॉयलेट वॉशरूम मिलता है। इसमें स्टार्टिंग में आपको बेसिन मिल जाता है, फिर टॉयलेट मिल जाता है, उसके बाद आपको ये बाथ एरिया मिलता है। ये प्रॉपर तीनों को एक ही वॉशरूम में डिवाइड कर दिया है। यहाँ से जब आप मास्टर बेडरूम की ओर एंट्री करते हैं तो मास्टर बेडरूम में एंट्री करते ही आपको फर्स्ट लेफ्ट हैंड साइड पे वार्डरोब का स्पेस मिल रहा है। ये साढ़े नौ बाई ढाई का, यानी लगभग साढ़े नौ फुट बाई ढाई फुट का ये आपको वार्डरोब का स्पेस मिलता है। उसके बाद ये मास्टर बेडरूम का वॉशरूम है। आप देखें तो साढ़े चार बाई सात, यानी four point six into six point ten, six point ten यानी दो इंच कम, सात फुट बाई साढ़े चार फुट का ये पूरा आपको वॉशरूम मिल जाता है, जिसमें wash basin area, commode area, toilet area सब कुछ इसमें आपको एडजस्ट करके दे रहे हैं। उसके बाद मास्टर बेडरूम आपका 9.10 बाई 11 यानी कि लगभग 10 बाई 11 का ये मास्टर बेडरूम मिलता है आपको। ये पूरा इसका टीवी यूनिट एरिया है और इसमें भी सेम छज्जा दिया हुआ है, इसमें बालकनी कंसेप्ट नहीं है। एक पाँच बाई पाँच या छः बाई छः का बेड डालते हैं, उसके बावजूद भी आपको ये ड्रेसिंग टेबल, साइड टेबल और एक ड्रेसिंग टेबल या फिर ये दोनों साइड टेबल आप डाल सकते हैं। ये ड्रेसिंग टेबल है इसका और इधर टीवी यूनिट का एरिया और ये स्टडी टेबल दिया हुआ है दोस्तों। ये एक प्रॉपर 2BHK का जो इन्होंने प्लान किया है वो ये है। अभी आगे मैं आपको 3BHK दिखाता हूँ कि 3BHK किस टाइप का है। ये इसका 3BHK का फ्लैट है। 3BHK में भी आप देखें तो जब आप मेन एंट्री से एंट्री करते हैं तो यहाँ पे भी सेम 2BHK concept के जैसा पहले ही आपको किचन दे दिया गया है ताकि कोई मेड वगैरह अंदर ना आए। इसमें भी ये इसका गैस प्लेटफॉर्म है, ये इसका सर्विस प्लेटफॉर्म है, यहीं पे फ्रिज का स्पेस दिया हुआ है, यहीं पे आपको वॉशिंग मशीन का स्पेस दिया हुआ है। और जब आप लिविंग डाइनिंग में अंदर आते हैं तो यहाँ पे सेम एल शेप में पूरा आपको लिविंग डाइनिंग एरिया मिल रहा है।
ये मैं आपको मार्क करके दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हैं ये कि पूरा का पूरा आपको ये एल शेप में मिलता है। यहाँ पे भी छः टेबल या पाँच टेबल का आप डाइनिंग एरिया बना सकते हैं। अगर कुछ कुछ लोगों का पसंद होता है कि डाइनिंग एरिया नहीं रखना है तो वो ओपन भी रखते हैं। और उसके बाद आपको सेम सत्रह बाई दस का ये आपको लिविंग डाइनिंग एरिया मिल रहा है। ये इसका सोफ़ा सिटिंग एरिया है, ये भी इसका सोफ़ा सिटिंग, यहाँ पे भी आप कॉर्नर टेबल डाला हुआ है। उसके बाद सामने ये टीवी यूनिट का एरिया है। इसमें भी देखें तो दस बाई साढ़े तीन का आपको एक डेक मिल रहा है, बालकनी मिल रहा है। उसके बाद थ्री बी एच की डिज़ाइन ऐसी है कि लिविंग डाइनिंग में जब आप एंट्री करते हैं तो यहाँ से आपको लेफ्ट हैंड साइड पे एक बेडरूम मिलता है और राइट हैंड साइड के साइड पे इसका दो बेडरूम मिलता है। तो लेफ्ट हैंड साइड पे जो एक बेडरूम आपको मिलता है ये करीबन साढ़े बारह बाई दस फुट का बेडरूम है, twelve point six into ten. इसमें जब आप मास्टर बेडरूम में एंटर करते हैं तो एंटर करते ही आपको राइट हैंड साइड पे कॉमन टॉयलेट वॉशरूम मिलता है। उससे बाहर आते ही आपको वार्डरोब का स्पेस, वार्डरोब के बाद आप जब आगे आते हैं तो एक पाँच बाई छः या छः बाई छः का बेड रखने के बाद भी दो साइड टेबल का स्पेस मिल रहा है आपको। ये देख सकते हैं, मैं मार्क करके आपको दिखा रहा हूँ। उसके बाद सामने ये टीवी यूनिट का एरिया है, फिर ये स्टडी टेबल बना सकते हैं। इसमें एक प्लस पॉइंट दिया है इन्होंने कि हॉल के बराबर का ही इसमें डेक दे दिया है, बालकनी दे दिया है, जो दस फुट बाय तीन, थ्री पॉइंट थ्री यानी दो इंच कम साढ़े तीन फुट का है। तो आप देख सकते हैं दस बाई साढ़े तीन का इसमें भी बालकनी है और हॉल में भी आपको दस बाई साढ़े तीन की बालकनी है। मैंने दिखाया आपको कि राइट हैंड साइड पे एक मास्टर बेडरूम है। आप फ्लैट में एंट्री करते ही आप जब लेफ़्ट में आते हैं तो लेफ़्ट में आने के बाद फर्स्ट आपको राइट हैंड साइड पे कॉमन बेडरूम मिल रहा है, जो थ्री बी एच के का नॉर्मल कंसेप्ट होता है कि दो मास्टर बेडरूम आपको मिलता है और एक कॉमन बेडरूम मिलता है जिसमें अटैच्ड वॉशरूम नहीं होता है। अब जब आप राइट हैंड साइड पे बेडरूम में आते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट आपको वार्डरोब का स्पेस देने के बाद भी बेड एक छः बाई छः का रखने के बाद भी एक अच्छा खासा आपको जगह मिल जाता है। यहाँ देखें तो आप साइड टेबल रख सकते हैं, टीवी यूनिट रख सकते हैं, यहाँ पे स्टडी टेबल भी बना सकते हैं। ये प्रॉपर साढ़े दस बाई दस फुट का, लगभग ten point four into nine point ten, दो इंच का कम, साढ़े दस बाई दस का आपको ये बेडरूम पूरा मिल रहा है, कॉमन बेडरूम। इसी के जस्ट अपोजिट साइड में आपको कॉमन वॉशरूम मिल जाता है, जिसमें उसी में आपको wash basin area, commode area, bath area, ये सब कुछ अटैच्ड एक ही वॉशरूम में आपको मिल जाता है। उसके बाद जब आप आगे आते हैं तो थर्ड बेडरूम भी आपको सेम मास्टर बेडरूम मिल जाता है। एंट्री करते ही आपको ये साढ़े नौ बाई ढाई का वार्डरोब का यानी कबर्ड का जगह मिल जाता है। उसके बाद फिर ये बेडरूम ग्यारह बाई दस में nine point ten into eleven, ग्यारह बाई दस का ये पूरा बेडरूम आपको मिलता है। उसमें अटैच्ड वॉशरूम, सेम कंसेप्ट जो हर एक वॉशरूम का इन्होंने दिया है वही सेम आपको यहाँ पे मिल जाता है दोस्तों। अब आगे इसका देखें पाँच बाई छः का बेड या छः बाई छः का बेड रखने के बाद भी एक आपको साइड टेबल का जगह मिल जाता है। ये मैं आपको ड्रॉ कर रहा हूँ। दूसरा साइड टेबल प्लस तीसरा ये ड्रेसिंग टेबल का आपको जगह मिल जाता है जो आप देख सकते हैं ये। उसके बाद ये इसका कॉमन बेडरूम का छज्जा, मास्टर बेडरूम का छज्जा। छज्जा इन द सेंस एक नीचे वाले के छत के लिए, नीचे वाले के विंडो को पानी को रोकने के लिए छज्जा होता है, वो आपको ऊपर से यूज़ करने के लिए प्रॉपरली मिल जाता है दोस्तों। तो ये एक प्लस पॉइंट हो जाता है इसका। अब मास्टर बेडरूम का तो आप वॉशरूम देख ही चुके हैं। अब चलते हैं, अब इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि two B H K, two B H K की जोड़ी किस टाइप की है इसकी। ये इसकी two B H K, two B H K की जोड़ी की फ़्लैट है। यहाँ पे देखें तो ये इसका वॉल होता है, जो ये वॉल उन्होंने ब्रेक कर दिया है, जिसके कारण कि ये पूरा दोनों मर्ज हो गया है। ये भी इसका एक और वॉल है, इसका दूसरा हॉल है। यहाँ से जब आप एंट्री करते हैं तो यहाँ से फर्स्ट इन्होंने क्या किया है कि इस किचन को इन्होंने एक बेडरूम या फिर स्टडी रूम के में तब्दील कर दिया है, बदल दिया है इन्होंने, बदल दिया है। और आगे जब आप आते हैं तो ये दोनों हॉल को इन्होंने ज्वाइन, यहाँ से यहाँ ये एल शेप का फर्स्ट हॉल था और ये दूसरा हॉल था, दोनों को इन्होंने तोड़ के मर्ज कर दिया है। और मर्ज करने के बाद एक अच्छा खासा पूरा आपको एक बड़ा सा लिविंग डाइनिंग एरिया मिल जाता है। इन्होंने यहाँ पे सोफ़ा सिटिंग एरिया बना दिया है, चारों साइड से ये सेंटर टेबल यहाँ पे डाला है और यहाँ पे इन्होंने टीवी यूनिट डाल दिया है। आप देख सकते हैं, मैं स्क्रैच करके दिखा रहा हूँ। और डाइनिंग टेबल का यहाँ पे इन्होंने छः टेबल का रखा है, आप चाहें तो आठ या दस का भी रख सकते हैं। ये अलग से एक शोकेस रखा है। प्लस अब किचन को इन्होंने आप देखा है कि ये वॉल ये यहाँ से रखा है इन्होंने, इसके लिए सेपरेट, और किचन की एंट्री आगे से बना दिया है ताकि ये बेडरूम का प्राइवेसी बना रहे, इस बेडरूम का प्रॉपर प्राइवेसी रहे। और किचन में भी सेम जो टू बी एच के का सेम किचन है वही है। और ये जब two B H K two B H K को जब मर्ज करके आप फोर बी एच के, जो two B H K two B H K को मर्ज करते हैं तो ये आपको पूरे के पूरे फाइव बी एच के बनता है। फर्स्ट आप देखें तो ये सेकंड दूसरा बेडरूम, फिर तीसरा, चौथा, फिर ये पांचवा। आप देखें तो ये पांचवा बेडरूम आपका बन जाता है। पांच बेडरूम हॉल किचन का बड़ा सा ये फ्लैट दोस्तों बन जाए है। अब इसका फ्लोर प्लान देखते हैं। ये इसका पूरा फ्लोर प्लान है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें two B H K, two B H K, two B H K, two B H K, two B H K और एक ये आप देख सकते हैं ये पूरा का पूरा थ्री बी एच के है। ये भी इसका टू बी एच के ही है। टू थ्री बी एच के का एक ही फ्लैट है इस पूरे फ्लोर प्लान में। ये भी इसका टू बी एच के है, ये भी टू बी एच के है, ये पूरा का पूरा इसका थ्री बी एच के आप देखें तो। और अब ये आपका पूरा फ्लोर प्लान आपको देखने को मिल जाता है कि किस टाइप का है। आगे मैं आपको इसका ग्राउंड फ्लोर दिखा देता हूँ किस टाइप का है। ये इसका ग्राउंड फ्लोर है जो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ कि यहाँ पे आपको दुकानें मिल रही है। अब दुकान भी इसमें कुछ सेल करने के लिए हैं, अगर आपको शॉप में भी इंटरेस्ट है परचेस करने में तो भी आप मुझे बता सकते हैं। बैक साइड को तो इसका ये पूरा का पूरा पार्किंग एरिया लगभग दिया हुआ है और फ्रंट साइड में बाहर साइड में दुकानें दी हुई है। प्लस ओटला भी एक अच्छा खासा स्पेस कवर किया है, ये आप देख सकते हैं ये इसका ओटले का स्पेस है। दुकान के बाहर जब ओटले का स्पेस आ जाता है तो एक अच्छा खासा दुकान की शो बढ़ जाती है, दुकान की जो कीमत भी बढ़ जाती है, सामने कस्टमर्स को खड़े होने के लिए जगह मिल जाता है।
तो एक बहुत बढ़िया प्लस पॉइंट हो जाता है इसका। ये इसका फर्स्ट फ्लोर का प्लान है। फर्स्ट फ्लोर पे देखें तो बड़े बड़े कमर्शियल इन्होंने दिया है। ये इसका बड़ा बड़ा कमर्शियल है और ये पूरा का पूरा इसका पोडियम पार्किंग का स्पेस है। ये मेन रोड है। ये पूरे मैंने बताया स्टार्टिंग में कि यहाँ से भी एक रोड जो जा रहा है, इधर से देखें तो एक रोड सीधा सीधा हाईवे चला जाता है और इधर से MIRA ROAD की तरफ चला जाता है और ये सीधा मीरा भाईंदर रोड आ जाता है। तो यहाँ से आपको चारों तरफ की कनेक्टिविटी बहुत अच्छी मिल जाती है। ये बिल्कुल चार रास्ते पे ही, ऐसे चार रास्ते पे है, तो आप देख लें तो ये कॉर्नर पे ही बिल्डिंग का बना हुआ है।